Hello friends, good morning और welcome to GK Nice. UP TET exam की Answer key को लेकर चार हज़ार आपत्तियां हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, आज का latest news UP TET exam की Answer key को लेकर, जिस पर चार हज़ार आपत्तियां हो चुकी है। Answer key जारी होने के इकतीस घंटे के भीतर ईमेल पर आई आपत्तियां और उनतीस तक होगा निस्तारण। तो फ्रेंड्स, ये latest news है जो यूपी टेट एग्जाम की विवादित Answer key जारी की गई थी, उस पर चार हज़ार आपत्तियों को लेकर है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं और विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाली यूपी टेट से संबंधित latest news पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तीस को जारी की जाएगी संशोधित उत्तर कुंजी। अट्ठारह नवंबर को हुआ था इम्तिहान। तो आपकी जो उत्तर कुंजी की संशोधित उत्तर कुंजी जारी की जाएगी वह तीस को जारी की जाएगी। उत्तर प्रदेश शिक्षा पात्रता परीक्षा यूपी टेट की उत्तर कुंजी जारी होने के इकतीस घंटे के भीतर सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को ईमेल पर तकरीबन चार हजार आपत्तियां मिल चुकी है। इतने बड़े पैमाने पर मिली आपत्तियों से स्पष्ट है कि सवालों को लेकर शुरू हुआ विवाद अभी थमने वाला नहीं है। फिलहाल उनतीस नवंबर तक आपत्तियों का निस्तारण होगा और तीस नवंबर को संशोधित उत्तर कुंजी अंतिम रूप से जारी कर दी जाएगी। टीटी का परिणाम आठ दिसंबर को प्रस्तावित है। शिक्षक पात्रता परीक्षा अठारह नवंबर को आयोजित की गई थी। परीक्षा के लिए कुल सत्रह लाख तिरासी हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे और इनमें से चौरासी सॉरी चौरानवे फीसदी अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार उत्तर कुंजी बीस नवंबर को आनी थी, लेकिन इसमें दो दिन का विलंब हो गया। उत्तर कुंजी बाईस नवंबर को सुबह नौ बजे जारी की गई। शुक्रवार शाम छः बजे तक ईमेल पर आपत्तियां उपलब्ध कराए जाने का समय निर्धारित किया गया था। अभ्यर्थी मांग कर रहे थे कि उत्तर कुंजी देर से जारी की गई तो आपत्ति दर्ज कराने के लिए अतिरिक्त समय भी दिया जाए। हालांकि समय सीमा नहीं बढ़ाई गई। इकतीस घंटे में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को ईमेल पर तकरीबन चार हजार आपत्तियां मिल चुकी है। आपत्तियां मिलने के बाद इसके निस्तारण के लिए विशेषज्ञों की कमेटी का गठन किया जाएगा और कमेटी उनतीस नवंबर तक अपनी रिपोर्ट सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को सौंपेगी। रिपोर्ट के आधार पर तीस नवंबर को संशोधित उत्तर कुंजी जारी की जाएगी। सूत्रों का कहना है कि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को बारह से चौदह परसेंट पर चार हजार आपत्तियां मिली है। अंतिम उत्तर कुंजी में पाँच से छः गलत सवाल हटाए जा सकते हैं। हालांकि इसके बाद भी सवालों को लेकर उत्पन्न विवाद थमने की उम्मीद बहुत कम है। तो यूपी टेट की Answer key को लेकर चार हज़ार आपत्तियां दर्ज कराई जा चुकी है और तीस को जारी की जाएगी संशोधित उत्तर कुंजी, यानी कि जो गलत सवाल है उनमें संशोधन करके तीस तारीख को आपकी उत्तर कुंजी दोबारा से जारी की जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये latest news था यूपी टेट की Answer key को लेकर, जिस पर चार हज़ार आपत्तियाँ हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, latest news अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा latest news पाने के लिए यूपी टेट की। Thanks for watching.